नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। क्या आपने हमारे नए संसद को देखा है? नहीं देखा है तो चलिए आज हम आपको दिखाते हैं पहली झलक नई संसद की कैसी है। आखिर देखने में, दिखने में हमारी जो नई न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग यानी संसद भवन है वो कितनी खूबसूरत और तकनीकी हिसाब से कितनी जो है अच्छी दिख रही है, हम आपको आज दिखाते हैं। बता दें कि नए सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत बन रहे नए संसद भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 28 तारीख को की जाएगी, जिसका विरोध तमाम विपक्षी दल कर रहे हैं। उनका कहना है कि संसद भवन का उद्घाटन नरेंद्र मोदी यानी प्रधानमंत्री के हाथों नहीं बल्कि प्रेसिडेंट के हाथों यानी राष्ट्रपति के हाथों होनी चाहिए, जिसमें तमाम 19 दल जो है वो शामिल है। तमाम पार्टियां जो है वो अपने अपने स्तर पर इसका विरोध जता रही हैं, लेकिन वहीं कुछ पार्टियां ऐसी भी हैं जिन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का और नए संसद भवन का जो है और उद्घाटन का जो है सपोर्ट किया, जिसमें चिराग पासवान जैसी पार्टियां शामिल हैं। अब ऐसे में आपको आज हम दिखाते हैं 28 मई को तो इसका उद्घाटन हो जाएगा, लेकिन जो पहली झलक नई संसद भवन की दिखाई गई है वो हम आपको इस पूरे वीडियो में दिखाते हैं कि कितना खूबसूरत ये जो नया संसद भवन है वो लग रहा है। राज्यसभा कैसी दिख रही है, लोकसभा कैसी दिख रही है और सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत बन रहे इस नए संसद भवन का लुक कैसा है, पहले आपको ये पूरी वीडियो दिखाते हैं। बता दें कि नए संसद भवन सेंट्रल विस्टा का उद्घाटन 28 मई को किया जाएगा। नए संसद भवन के उद्घाटन के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मदुरई अधिनियम के दो सौ तिरानवे प्रधान पुजारी की तरफ से सेंगोल भेंट किया जाएगा। प्रधान पुजारी श्री हरिहर देसिका स्वामी गल कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वैश्विक सराहना मिली है, देश को उन पर गर्व है। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी को साल 2024 में एक बार फिर प्रधानमंत्री के रूप में लौटना चाहिए। बताया कि प्रधान पुजारी आगे कहते हैं कि मैं नए संसद भवन के उद्घाटन के मौके पर पीएम मोदी से मिलूंगा और उन्हें सेंगोल भेंट करूंगा। बता दें कि सेंगोल का ऐतिहासिक महत्व रहा है। चोल राजवंश के समय से ही इसे सत्ता हस्तांतरण के रूप में प्रयोग किया जाता है। बता दें कि राजदंड सेंगोल को बुमिद्दी बंगारू ज्वेलर्स ने तैयार किया है, जिसे 1945 में तैयार करने में पंद्रह हजार रुपए खर्च करने पड़े थे। इसे तैयार करने में एक महीने का समय लगा था। इस पर सोने और चांदी की परत चढ़ाई गई है। 28 मई को जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के नए संसद भवन का उद्घाटन करेंगे तो इतिहास फिर से दोहराया जाएगा। सेंगोल को लोकसभा स्पीकर के पास ही रखा जाएगा। तो देखिए, नया लुक भी आपने देख लिया। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत बने इस नए संसद भवन यानी न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग आखिर अंदर से दिखती किस कैसी है, जिसका विरोध तमाम विपक्षी दल कर रहे हैं। उनका कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्यों इसका उद्घाटन करेंगे, बल्कि इसका उद्घाटन तो देश के राष्ट्रपति यानी द्रौपदी मुर्मू को करना चाहिए, जिसमें तमाम नेता शामिल हैं। खासकर अगर हम bihar की बात करें तो bihar के महागठबंधन दल में शामिल जितने भी दल हैं, जैसे जदयू, आरजेडी, इतना ही नहीं पप्पू यादव ने भी इस भी इसका विरोध किया है, लेकिन वहीं चिराग पासवान ने इसका सपोर्ट किया है। उन्होंने एक लेटर आज ही लिखा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेटर लिखते हुए उन्होंने कहा कि भले हम आपके पार्टी के साथ हो या ना हो, लेकिन आपके हर नीति का हमने सहयोग किया है और इसका भी हम सहयोग करेंगे। तो देखिए, 28 मई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों इस नए संसद भवन का उद्घाटन होगा। भले ही दूसरी पार्टियां यानी जितने भी विपक्ष दल है वो इसका बहिष्कार बनकर तैयार हो गया है, इसका अंदर का जो लुक है यानी पहली झलक जो दिखाई जा रही है वो आपको कैसी लग रही है? नए सेंट्रल भव-, नए जो पार्लियामेंट भवन है यानी नए पार्लियामेंट बिल्डिंग है, इस पर आपकी क्या राय है? क्या इसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों इसे इसका उद्घाटन होना चाहिए या प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति के हाथों इसका उद्घाटन होना चाहिए? हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर आप शेयर करिएगा। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही और वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहे News4Nation.